हेलो फ्रेंड्स, मेरा नाम है रवि और आप सभी का मैं स्वागत करता हूं आपके अपने YouTube channel Ravi study I Q G K पर। फ्रेंड्स, आज मैं आपके लिए सभी एग्जाम के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक टॉपिक का नाम है भारतीय samvidhan ke srot, यानी कि फ्रेंड्स किस देश के संविधान से हमारे संविधान में क्या चीज़ ऐड करी गई है, इस टॉपिक से रिलेटेड मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन इस वीडियो में लेकर आया हूँ। मैंने आपके लिए सभी क्वेश्चन सेलेक्टेड और इंपॉर्टेंट लिए हैं। अगर आप किसी भी exam की तैयारी कर रहे हो, ये वीडियो आपके लिए काफ़ी ज़्यादा यूज़फुल रहने वाला है। फ्रेंड्स, हर exam में इस टॉपिक से क्वेश्चन पूछे ही जाते हैं। तो चलिए शुरू कर लेते हैं फर्स्ट क्वेश्चन से। फर्स्ट क्वेश्चन है हमारा, भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से प्रभावित है? सही आंसर है ऑप्शन डी, दक्षिण अफ्रीका। भारतीय संविधान की जो संशोधन प्रक्रिया है फ्रेंड्स, ये दक्षिण अफ्रीका के देश से लिया गया है, ये आपको याद रखना है। फ्रेंड्स, यहाँ पे बात हुई है संविधान संशोधन की, तो दो इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनते हैं, वो आपको बता देता हूँ। आपसे पूछा जाएगा कि भारत के संविधान का कौन सा भाग संविधान संशोधन से संबंधित है, आपका आंसर होगा भाग बीस। एक क्वेश्चन और पूछा जाता है, भारत के संविधान का अनुच्छेद तीन सौ अड़सठ किससे संबंधित है, आपका आंसर होगा संविधान संशोधन से। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची, जिसे कि हम कॉन्करेंट लिस्ट भी बोलते हैं, की अवधारणा किस देश से ली गई है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया देश से फ्रेंड्स हमारे देश के संविधान में समवर्ती सूची यानी कि कॉन्करेंट लिस्ट को लिया गया है। क्वेश्चन को डिटेल से समझते हैं। समवर्ती सूची अथवा तीसरी सूची भारत के संविधान की सातवीं सूची में दिए गए बावन विषय बावन विषय की सूची है। अगला क्वेश्चन, भारत में सरकार की संसदीय प्रणाली प्रणाली मंत्रिमंडलीय सरकार व्यवस्था कहाँ से ग्रहण की गई है? सही आंसर है ऑप्शन बी, ब्रिटेन के संविधान से। ब्रिटिश संविधान से फ्रेंड्स भारत में सरकार की संसदीय प्रणाली मंत्रिमंडलीय सरकार व्यवस्था ली गई है। इंपॉर्टेंट पॉइंट से समझते हैं। संसदीय प्रणाली लोकतांत्रिक शासन की वह प्रणाली है जिसमें कार्यपालिका और विधायिका में घनिष्ठ संबंध होता है, क्योंकि वास्तविक कार्यपालिका का निर्माण विधायक विधायिका से होता है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में पंचवर्षीय योजना कहाँ से ली गई है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर है ऑप्शन बी, सोवियत संघ, जिसे कि हम फ्रेंड्स हम यूएसएसआर भी बोलते हैं, ठीक है। और प्रेजेंट में फ्रेंड्स क्या है, ये रशिया है। तो आपको याद रखना है भारतीय संविधान में जो फाइव ईयर प्लान है यानी कि पंचवर्षीय योजना है, इसे सोवियत संघ से लिया गया है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में प्रस्तावना की भाषा किस देश से ली गई है? फ्रेंड्स इस क्वेश्चन को आपने ध्यान से समझना, इसमें प्रस्तावना की बात नहीं हो रही, इसमें प्रस्तावना की भाषा की बात हो रही है। तो इसका सही आंसर है ऑप्शन ए, ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया देश से फ्रेंड्स भारतीय संविधान में प्रस्तावना की भाषा को लिया गया है। अगला क्वेश्चन, डबल स्टार मार्क करना इस क्वेश्चन को। राज्य के नीति निदेशक सिद्धांत किस देश से लिए गए हैं? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, आयरलैंड। आयरलैंड देश से फ्रेंड्स भारत के नीति निदेशक सिद्धांत को लिया गया है।
राज्य की नीति निर्देशक सिद्धांतों, जिसको कि फ्रेंड्स शॉर्ट में हम डीपीएसपी भी बोलते हैं, की अवधारणा का स्रोत स्पेनिश संविधान है से लिया गया है, जहां से यह आयरिश संविधान में आया था। तो आपको पता होना चाहिए फ्रेंड, देखो मैंने यहाँ पे आपको ये बताया कि जो राज्य की नीति निर्देशक सिद्धांत है इसे आयरलैंड देश से लिया गया है, लेकिन आयरलैंड देश ने किस देश के संविधान से लिया है, तो वो लिया है स्पेन देश के संविधान से। तो ये लाइन आपके लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट हो जाती है। भारत के संविधान के भाग चार में राज्य की नीति निर्देशक सिद्धांत शामिल हैं। इन सिद्धांतों का उद्देश्य लोगों के लिए सामाजिक आर्थिक न्याय सुनिश्चित करना और भारत को एक कल्याणकारी राज्य के रूप में स्थापित करना है। अगला क्वेश्चन, द्विसदन का सिद्धांत किस देश से लिया गया है? आंसर होगा ऑप्शन बी यूनाइटेड किंगडम, या बोल सकते हो ब्रिटेन, ठीक है, या बोल सकते हो इंग्लैंड। इस देश के संविधान से लिया गया है द्विसदन का सिद्धांत। द्विसदन का अर्थ जान लेते हैं। द्विसदन का अर्थ होता है केंद्र और राज्य स्तर पर दो सदनों का होना। उदाहरण के लिए केंद्र में लोकसभा और राज्यसभा, उसी प्रकार भारत में छह राज्यों में विधानसभा और विधान परिषद है। नेक्स्ट क्वेश्चन, वह कौन सा एक मूल अधिनियम है जिससे भारतीय संविधान विकसित हुआ था? सही आंसर होगा ऑप्शन सी भारत शासन अधिनियम 1935। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में लिखित संविधान का प्रावधान किस देश से लिया गया है? आंसर होगा ऑप्शन डी अमेरिका देश से। भारतीय संविधान में जो लिखित लिखित संविधान का प्रावधान है वो अमेरिका देश से लिया गया है, ये आपको याद रखना है। भारतीय संविधान में लोक सेवा आयोग का प्रावधान कहाँ से लिया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी 1935 का भारत सरकार अधिनियम। आपको याद रखना है भारतीय संविधान में जो लोक सेवा आयोग का प्रावधान है इसे लिया गया है 1935 का भारत सरकार अधिनियम से। Next question, double star mark करना। भारत भारतीय संविधान में सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने का प्रावधान किस देश से लिया गया है? आंसर होगा ऑप्शन डी अमेरिका देश से। भारतीय संविधान में सर्वोच्च न्यायालय और उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने का प्रावधान लिया गया है अमेरिका देश से, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में अधिक शक्तिशाली निचला सदन का प्रावधान किस देश से लिया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए यूनाइटेड किंगडम। भारतीय संविधान में अधिक शक्तिशाली निचला सदन का प्रावधान लिया गया है यूनाइटेड किंगडम से, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में लोकसभा में अध्यक्ष का प्रावधान किस देश से लिया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी यूनाइटेड किंगडम से। भारतीय संविधान में लोकसभा में अध्यक्ष का प्रावधान कहाँ से लिया गया है? यूनाइटेड किंगडम से। फ्रेंड्स आपको क्वेश्चन का लेवल देख के पता लग रहा हो कि सभी क्वेश्चन जो हैं एग्जाम ओरिएंटेड हैं। फ्रेंड्स अगर आप ये सभी क्वेश्चन एग्जाम से पहले रट लेते हो, मतलब आपको सत्तर के आसपास क्वेश्चन करवाने वाला हूँ, किसी भी बुक में आप देखोगे फ्रेंड्स आपको दस या पंद्रह क्वेश्चन ही मिलते हैं, लेकिन मैं आपको सत्तर क्वेश्चन मैराथन वीडियो लेके आया हूँ इस टॉपिक पे। एक एक क्वेश्चन आप रट के जाना, इससे बाहर आपको एक भी क्वेश्चन नहीं मिलेगा, ये आपके Ravi Sir का वादा है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में प्रधानमंत्री पद का प्रावधान किस देश से लिया गया है? आंसर होगा ऑप्शन डी यूनाइटेड किंगडम से। भारतीय संविधान में प्रधानमंत्री पद का प्रावधान लिया गया है यूनाइटेड किंगडम से।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में अनुच्छेद 108 यानी कि दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान किस देश से लिया गया है? आंसर होगा ऑप्शन ए ऑस्ट्रेलिया देश से। भारतीय संविधान में अनुच्छेद 108 यानी कि दोनों सदनों की संयुक्त बैठक का प्रावधान लिया गया है ऑस्ट्रेलिया देश से, ये आपको याद रखना। एग्जाम में मल्टीपल टाइम्स पूछा गया है। भारतीय संविधान में व्यापार और वाणिज्य की स्वतंत्रता का प्रावधान किस देश से लिया गया है? आंसर होगा ऑप्शन डी ऑस्ट्रेलिया देश से। भारतीय संविधान में व्यापार और वाणिज्य की स्वतंत्रता का प्रावधान ऑस्ट्रेलिया देश से लिया गया है, ये आपको याद रखना है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में राष्ट्रपति चुनाव की विधि का प्रावधान किस देश से लिया गया है? आंसर होगा ऑप्शन सी आयरलैंड देश से। भारतीय संविधान में राष्ट्रपति चुनाव की विधि का प्रावधान आयरलैंड देश से लिया गया है, ये आपको याद रखना है। फ्रेंड्स देखो, ये जो टॉपिक आपके लिए मैं लेकर आया हूँ ना, इंडियन पॉलिटी का काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है। फ्रेंड्स अगर आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो का कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर करना। कॉमेंट बॉक्स में अपना फीडबैक देना कि आपको Ravi Sir की वीडियो कैसी लगती है। और आपको फ्रेंड इसी के साथ बताना चाहता हूँ, हमारा करंट अफेयर का चैनल भी है जिसका नाम है current affairs by Ravi. Friends यहाँ पर आपको Current Affairs की वीडियो स्पेशल मिल जाती है। टॉप हंड्रेड क्वेश्चन की वीडियो भी हमने यहाँ पे शुरू कर दी है। साथ में ही friends current affairs by Ravi पे पॉलिटी की और Geography की टॉप हंड्रेड क्वेश्चन की सीरीज भी मैंने स्टार्ट कर दी है, तो इसको आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लेना Current Affairs बाय रवि को। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में राष्ट्रपति राज्यसभा के लिए सदस्य मनोनीत करते हैं का प्रावधान किस देश से लिया गया है? आंसर होगा ऑप्शन डी आयरलैंड। भारतीय संविधान में राष्ट्रपति राज्यसभा के सदस्य मनोनीत करते हैं, यह प्रावधान लिया गया है आयरलैंड देश से। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव का प्रावधान किस देश से लिया गया है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन डी दक्षिण अफ्रीका। भारतीय संविधान में राज्यसभा के सदस्यों का चुनाव का प्रावधान दक्षिण अफ्रीका देश से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में कानून जिस पर सुप्रीम कोर्ट काम करता है का प्रावधान किस देश से लिया गया है? आंसर होगा ऑप्शन डी जापान देश से। भारतीय संविधान में कानून जिस पर सुप्रीम कोर्ट काम करता है यह प्रावधान लिया गया है जापान देश से, यह आपको याद रखना है। फ्रेंड्स नेक्स्ट क्वेश्चन करवाने से पहले आप सभी के लिए गुड न्यूज़ है। गुड न्यूज़ ये है कि हमारी जो पेड पीडीएफ है वो लॉन्च हो चुकी है। आपको हमारी वेबसाइट पे जाना है जिसका नाम है W W W dot Ravi books P D F dot com. Friends को नोट डाउन कर लीजिए या स्क्रीनशॉट ले लीजिए। यहाँ पे आपको हमारी वार्षिकी 2022, पॉलिटी की, Geography की, History की, जनरल साइंस की, कंप्यूटर की, हर सब्जेक्ट की पेड पीडीएफ मिल जाती है। फ्रेंड्स कम कम टाइम में आप किसी भी exam की तैयारी कर सकते हो Ravi Sir के द्वारा बनाई गई पीडीएफ से। ठीक है फ्रेंड्स, तो आपको W W W dot Ravi books P D F dot com पर विजिट करना है। तो चलिए अब हम नेक्स्ट क्वेश्चन पढ़ ले, पढ़ लेते हैं। भारतीय संविधान का सबसे बड़ा एकाकी स्रोत क्या है? सही आंसर होगा option D government of India act 1935। भारतीय संविधान का जो सबसे बड़ा एकाकी स्रोत है फ्रेंड्स वो है गवर्नमेंट ऑफ इंडिया एक्ट 1935।
भारत की संघीय व्यवस्था किस देश की संघीय व्यवस्था से अधिक समानता रखती है? आंसर होगा ऑप्शन बी कनाडा। भारत की जो संघीय व्यवस्था है फ्रेंड्स, ये कनाडा देश की संघीय व्यवस्था से अधिक समानता रखती है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान के अंतर्गत संघ और राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन किसकी प्रेरणा पर आधारित है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी कनाडा। भारतीय संविधान के अंतर्गत संघ और राज्यों के बीच शक्तियों का विभाजन ये लिया गया है कनाडा देश से, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्यों का विचार किस देश के संविधान से लिया गया है? सही आंसर है ऑप्शन सी रूस के संविधान से। रूस देश के संविधान से फ्रेंड्स भारतीय संविधान में मौलिक कर्तव्य का विचार लिया गया है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों का उल्लेख करते हुए निम्नलिखित में से किस देश का अनुसरण किया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी अमेरिका। भारतीय संविधान में मौलिक अधिकारों का उल्लेख करते हुए अमेरिका देश का अनुसरण अनुसरण किया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारत के संविधान निर्माताओं ने न्यायिक पुनरावलोकन के विचार को किस देश से ग्रहण किया है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी अमेरिका से। भारत के संविधान निर्माताओं ने न्यायिक पुनरावलोकन के विचार को अमेरिका देश से ग्रहण किया है, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, कानून के समान संरक्षण वाक्य कहाँ से लिया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए अमेरिका। कानून के समान संरक्षण वाक्य को फ्रेंड्स अमेरिका देश से लिया गया है, ये आपको याद रखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। अगला क्वेश्चन, राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्यों के नामांकन का नियम किस देश के संविधान से लिया गया था? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी आयरलैंड। राष्ट्रपति द्वारा राज्यसभा के सदस्यों के नामांकन का नियम जो है ये आयरलैंड देश के संविधान से लिया गया था। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को शामिल करने का विचार किस देश के संविधान से लिया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी पूर्व सोवियत संघ। भारतीय संविधान में मूल कर्तव्यों को शामिल करने का जो विचार है फ्रेंड्स ये पूर्व सोवियत संघ देश के संविधान से लिया गया है। फ्रेंड्स ये आप बोल सकते हो यूएसएसआर से लिया गया है या बोल सकते हो सोवियत संघ से लिया गया है। अगला क्वेश्चन, संघात्मक संघात्मक शासन व्यवस्था को सर्वप्रथम किस देश ने अपनाया? सही आंसर होगा ऑप्शन सी कनाडा देश ने। संघात्मक शासन व्यवस्था को फ्रेंड्स सबसे पहले किस देश ने अपनाया है? कनाडा देश ने। अगला क्वेश्चन, संसदीय शासन प्रणाली सर्वप्रथम किस देश में विकसित हुई है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए ब्रिटेन देश में सबसे पहले फ्रेंड्स संसदीय शासन प्रणाली को विकसित किया गया है। अगला क्वेश्चन, भारत ने समवर्ती सूची जिसे कि हम कॉन्करेंट लिस्ट भी बोलते हैं की संकल्पना किस देश के संविधान से उद्धृत है? सही आंसर है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए ऑस्ट्रेलिया के संविधान से।
नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में निहित विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया या बोल सकते हो प्रोसेस एस्टैब्लिश्ड बाय लॉ किस देश के संविधान से ग्रहण की गई है? इस क्वेश्चन को भी आप डबल स्टार मार्क कर लेना। सही आंसर होगा ऑप्शन ए जापान। भारतीय संविधान में निहित विधि द्वारा स्थापित प्रक्रिया जो है फ्रेंड्स ये जापान देश से लिया गया है। अगला क्वेश्चन कर लेते हैं, भारतीय संविधान में विधि निर्माण की प्रक्रिया कहाँ से ली गई है? सही आंसर है ऑप्शन डी ब्रिटिश के संविधान से, या बोल सकते हो ब्रिटेन देश से फ्रेंड्स भारतीय संविधान में विधि निर्माण की प्रक्रिया को लिया गया है। अगला क्वेश्चन करते हैं, भारत में सरकार की भारत में सरकार की प्रणाली कहाँ से ग्रहण की गई है? सही आंसर इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी ब्रिटिश संविधान से। भारत में सरकार की प्रणाली को लिया गया है ब्रिटिश संविधान से, ये आपको याद रखना है। अगला क्वेश्चन, कानून का शासन भारतीय संविधान में किस देश से प्रेरित है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए ब्रिटेन से। कानून का शासन भारतीय संविधान में फ्रेंड्स ब्रिटेन देश से प्रेरित है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में आपात संबंधी उपबंध भारत शासन अधिनियम 1935 और किस देश के संविधान से लिया गया है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन बी जर्मनी के वीमर संविधान से। फ्रेंड्स क्वेश्चन में यह पूछा गया है कि जो भारतीय संविधान में जो आपात संबंधी उपबंध है ना, वो भारत शासन अधिनियम 1935 से लिया गया है और पूछा गया है किस देश के संविधान से लिया गया, तो आपका आंसर होगा जर्मनी का वीमर संविधान। अगला क्वेश्चन, संविधान के संरक्षक के रूप में सर्वोच्च न्यायालय का अधिकार विश्व के किस संविधान से लिया गया है? सही आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन सी अमेरिका के संविधान से। संविधान के संरक्षक के रूप में फ्रेंड्स सर्वोच्च न्यायालय का अधिकार अमेरिका के संविधान से लिया गया है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में उल्लिखित स्वतंत्रता, समानता और बंधुता की संकल्पना किससे प्रेरित है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए फ्रांस के संविधान से। भारतीय संविधान में उल्लिखित स्वतंत्रता, समानता और बंधुता की संकल्पना फ्रांस के संविधान से प्रेरित है। अगला क्वेश्चन, भारत में कलेक्टर का पद औपनिवेशिक शासन ने उधार किस देश से लिया था? सही आंसर है इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए इंग्लैंड से। अगला क्वेश्चन, विधि के समक्ष समता का प्रावधान किस देश से लिया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए इंग्लैंड के संविधान से फ्रेंड्स विधि के समक्ष समता का प्रावधान लिया गया है। अगला क्वेश्चन, सर्वसत्ता संपन्न संसद की अवधारणा किस देश की देन है? सही आंसर है ऑप्शन ए इंग्लैंड देश की। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान द्वारा प्रदत्त मौलिक अधिकारों के स्थगन संबंधी कार्यपालिका के अधिकारों को किस देश के संविधान से लिया गया है? सही आंसर है ऑप्शन बी जर्मनी।
अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में संसदीय विशेषाधिकार की संकल्पना किस देश के संविधान पर आधारित है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, ब्रिटेन देश। भारतीय संविधान में फ्रेंड्स संसदीय विशेषाधिकार की संकल्पना जो है ब्रिटेन देश के संविधान पर आधारित है। अगला क्वेश्चन, संयुक्त राज्य अमेरिका के संवैधानिक आदर्शों पर भारतीय संविधान में कौन कौन सी व्यवस्था शामिल की गई है? सही आंसर है ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। संयुक्त राज्य अमेरिका के संविधान से भारत में संघीय शासन व्यवस्था को, मौलिक अधिकार को, स्वतंत्र एवं निष्पक्ष सर्वोच्च न्यायालय और न्यायिक पुनरावलोकन को लिया गया है। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान के निर्माण में सर्वाधिक गंभीर प्रभाव निम्नलिखित में से किसने छोड़ा है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, भारत सरकार अधिनियम 1935। अगला क्वेश्चन, सर्वोच्च न्यायालय की व्यवस्था भारतीय संविधान में किस देश से लिया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन बी, यूएसए। सर्वोच्च न्यायालय की व्यवस्था भारतीय संविधान में फ्रेंड्स यूएसए देश से लिया गया है। अगला क्वेश्चन करते हैं, भारत के संविधान की प्रस्तावना में प्रतिष्ठापित स्वतंत्रता, समानता और भाईचारे के आदर्शों की प्रेरणा कहाँ से ली गई, कहाँ से मिली थी? सही आंसर है ऑप्शन ए, फ्रांस की क्रांति। एग्जाम के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। क्वेश्चन ये है कि भारत के संविधान की प्रस्तावना में प्रतिष्ठापित स्वतंत्रता, समानता और भाईचारे के आदर्शों की प्रेरणा हमें मिली है फ्रांस की क्रांति से। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से कौन सा लक्षण भारतीय परिसंघ और अमेरिकी परिसंघ के समान रूप में, में समान रूप में पाया जाता है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, संविधान के निर्वाचन के लिए परिसंघीय उच्चतम न्यायालय। अगला क्वेश्चन, निम्नलिखित में से वह संवैधानिक दस्तावेज कौन सा है जिसका भारतीय संविधान तैयार करने में गहरा प्रभाव पड़ा है? सही आंसर है ऑप्शन ए, भारत सरकार अधिनियम 1935। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में मूलभूत अधिकार किस संविधान से लिए गए थे? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर है ऑप्शन ए, यूएसए, यानी कि संयुक्त राज्य अमेरिका। अगला क्वेश्चन, भारत के राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां निम्नलिखित में से किस देश की देन है? सही आंसर होगा ऑप्शन सी, जर्मनी के वीमर संविधान की। भारत के राष्ट्रपति की आपातकालीन शक्तियां फ्रेंड्स जर्मनी के वीमर संविधान से ली गई हैं। फ्रेंड्स आपको क्वेश्चन का लेवल देख के पता लग रहा होगा सभी क्वेश्चन काफ़ी इंपॉर्टेंट है। और फ्रेंड्स मैंने बहुत मेहनत करी है आप सभी के लिए बेस्ट कंटेंट लाने में। देखो फ्रेंड्स ये वीडियो तो मैं आप सभी के लिए 20 या 30 मिनट में ख़त्म कर दूंगा, लेकिन फ्रेंड्स अगर आप ये कंटेंट खुद ही ढूंढते ना, कम से कम आपको एक हफ्ते का टाइम लगना था, लेकिन मैंने आपका टाइम बचाया है। अगर आपको मेरी मेहनत और वीडियो की क्वालिटी पसंद आ रही है, वीडियो को लाइक और शेयर ज़रूर कर जाना फ्रेंड्स, ठीक है। और आप सभी की डिमांड आ रही थी रवि सर आप लाइव आइए, तो मैं लाइव आ चुका हूँ अपने ब्लॉगिंग चैनल के ऊपर, Ravi Aditi blogs YouTube channel को आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लें, ठीक है friends. Ravi Aditi blogs YouTube channel, यहाँ पे अपने रवि सर को आप लाइव देख सकते हो। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में आपातकाल के दौरान मूल अधिकारों का निलंबन किस देश के संविधान से प्रेरित है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर है ऑप्शन सी, जर्मनी के वीमर संविधान से।
भारतीय संविधान में आपातकाल के दौरान मूल अधिकारों का निलंबन, ये है जर्मनी के वीमर संविधान से, ये आपको याद रखना है। भारत के संविधान के निर्माताओं ने मौलिक अधिकारों की अवधारणा को उधार लिया है। आंसर होगा ऑप्शन ए, यूएसए के संविधान से। अगला क्वेश्चन, संविधान निर्माताओं ने कौन सा लक्षण अमेरिका के संविधान से ग्रहण किया है? सही आंसर है ऑप्शन डी, उपयुक्त सभी। न्यायिक समीक्षा, मौलिक अधिकार, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को पद से हटाने की विधि। अगला क्वेश्चन, हमारे संविधान में मूल अधिकार किस संविधान से प्रेरित है? सही आंसर होगा ऑप्शन ए, अमेरिका। हमारे संविधान में मूल अधिकार जो है फ्रेंड्स ये अमेरिका के संविधान से लिया गया है। अगला क्वेश्चन, संविधान निर्माताओं ने कौन सा लक्षण अमेरिका के संविधान से ग्रहण किया है? आंसर होगा ऑप्शन बी, सर्वोच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को पद से हटाने की विधि। अगला क्वेश्चन, भारत के संविधान में उद्देशिका का विचार कहाँ से लिया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है ये। सही आंसर है ऑप्शन सी, अमेरिका के संविधान से उद्देशिका का विचार लिया गया है। उद्देशिका की भाषा अलग है, विचार अलग है, ठीक है। तो उद्देशिका का विचार कहाँ से लिया गया है? अमेरिका के संविधान से। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में राज्यों की संघ की संकल्पना को कहाँ से प्राप्त किया गया है? आंसर होगा ऑप्शन डी, कनाडा। भारतीय संविधान में राज्यों की संघ की संकल्पना को लिया गया है कनाडा देश से। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित स्वतंत्रता, समानता, समानता एवं बंधुत्व का सिद्धांत किस देश से लिया गया है? आंसर होगा ऑप्शन ए, फ्रांस देश से। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सम्मिलित स्वतंत्रता, समानता एवं बंधुत्व का सिद्धांत लिया गया है फ्रांस देश से। भारतीय संविधान की प्रस्तावना में सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक न्याय का आदर्श किस देश से लिया गया है? आंसर होगा इस क्वेश्चन का ऑप्शन ए, रूस देश से। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में प्रस्तावना को किस देश के संविधान से लिया गया है? सही आंसर होगा ऑप्शन डी, अमेरिका। भारतीय संविधान में प्रस्तावना को फ्रेंड्स अमेरिका देश के संविधान से लिया गया है। भारतीय संविधान में संविधान की सर्वोच्चता को किस देश के संविधान से लिया गया है? आंसर होगा ऑप्शन बी, अमेरिका। भारतीय संविधान में संविधान की सर्वोच्चता को अमेरिका देश के संविधान से लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, भारतीय संविधान में राज्यपाल की नियुक्ति, या बोलते हो राज्यपाल का पद कहाँ से लिया गया है? आंसर है ऑप्शन सी, कनाडा देश से। भारतीय संविधान में न्यायपालिका की स्वतंत्रता के प्रावधान को कहाँ से लिया गया है? आंसर होगा ऑप्शन बी, अमेरिका। भारतीय संविधान में न्यायपालिका की स्वतंत्रता के प्रावधान को अमेरिका देश से लिया गया है। अगला क्वेश्चन, अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास के प्रावधान को किस देश के संविधान से लिया गया है? आंसर होगा ऑप्शन बी, कनाडा। अवशिष्ट शक्तियां केंद्र के पास, इसका प्रावधान लिया गया है कनाडा देश से।
नेक्स्ट क्वेश्चन कर लेते हैं। निर्वाचित राष्ट्रपति एवं उस पर महाभियोग के प्रावधान को किस देश के संविधान से लिया गया है? आंसर होगा ऑप्शन सी, अमेरिका। निर्वाचित राष्ट्रपति एवं उस पर महाभियोग के प्रावधान को लिया गया है अमेरिका देश से। भारतीय संविधान में उपराष्ट्रपति को पद, उपराष्ट्रपति का पद के प्रावधान को कहाँ से लिया गया है? आंसर है ऑप्शन डी, अमेरिका से लिया गया है उपराष्ट्रपति के पद को। उच्चतम एवं उच्च न्यायालयों के न्यायाधीशों को हटाने की विधि के प्रावधान को कहाँ से लिया गया है? आंसर होगा ऑप्शन ए, अमेरिका। उच्चतम एवं उच्च न्यायालय के न्यायाधीशों को हटाने की विधि का प्रावधान लिया गया है अमेरिका देश से। अगला क्वेश्चन, भारतीय संविधान में वित्तीय आपात के प्रावधान को कहाँ से लिया गया है? आंसर होगा ऑप्शन डी, अमेरिका। भारतीय संविधान में गणतंत्रात्मक व्यवस्था को कहाँ से लिया गया है? आंसर होगा ऑप्शन डी, फ्रांस। भारतीय संविधान में राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल की व्यवस्था को कहाँ से लिया गया है? सही आंसर है ऑप्शन ए, आयरलैंड। आयरलैंड देश से फ्रेंड्स भारतीय संविधान में राष्ट्रपति के निर्वाचक मंडल की व्यवस्था को लिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन, राज्यसभा में सदस्यों का निर्वाचन की प्रक्रिया को किस देश के संविधान से लिया गया है? आंसर होगा ऑप्शन ए, दक्षिण अफ्रीका। राज्यसभा में सदस्यों का निर्वाचन की प्रक्रिया लिया गया है दक्षिण अफ्रीका के देश से। भारतीय संविधान में परमाधिकार लेख के प्रावधान को किस देश के संविधान से लिया गया है? आंसर होगा ऑप्शन डी, ब्रिटेन। भारतीय संविधान में परमाधिकार लेख के प्रावधान को ब्रिटेन देश के संविधान से लिया गया है। फ्रेंड्स, मैंने आपको ये 74 क्वेश्चन करवाए। अब दो क्वेश्चन का टेस्ट है, आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। पहला क्वेश्चन है फ्रेंड्स आप सभी के सामने, भारतीय संविधान की संशोधन प्रक्रिया किस देश के संविधान से प्रभावित है? दूसरा क्वेश्चन है, भारतीय संविधान में समवर्ती सूची की अवधारणा किस देश से ली गई है? दोनों क्वेश्चन का आंसर आपने कमेंट बॉक्स में देना है। वीडियो कैसी लगी फ्रेंड्स आपने अपना फीडबैक भी ज़रूर देना है। उम्मीद करता हूँ आपको वीडियो की क्वालिटी, वीडियो कंटेंट और आपके Ravi Sir की मेहनत पसंद आई होगी। और फ्रेंड इसी के साथ आपको बताना चाहता हूँ जो मेरे नोट्स हैं वो पीडीएफ फॉर्मेट में अवेलेबल हैं। W W W dot Ravi books P D F dot com ये मेरा वेबसाइट है पीडीएफ का, W W W dot Ravi books P D F dot com. Friends यहाँ पे आप विजिट करके मेरे हर सब्जेक्ट की जो पेड पीडीएफ है वो बाय करके अपने एग्जाम की तैयारी को बहुत मजबूत बना सकते हो। फ्रेंड्स आपके Ravi Sir ने बेस्ट कंटेंट रखा है अपनी हर पेड पीडीएफ में, तो आप इस वेबसाइट पर विजिट करिए और आप हमारी पेड पीडीएफ को बाय करके अपने एग्जाम की तैयारी को बहुत ज़्यादा मजबूत बना सकते हो। ठीक है फ्रेंड्स, और आपको मैंने बताया था कि अगर आपको उसका टेली अगर आपको पीडीएफ चाहिए तो मेरे टेलीग्राम से ले सकते हो, Ravi study I Q G K है, Ravi study I Q G K मेरा टेलीग्राम है। ठीक है, यहाँ से आपको पीडीएफ मिल जाता है। ठीक है, और किसी भी क्वेश्चन में अगर आपको डाउट आता है तो मुझे Instagram पे मैसेज कर सकते हो। Instagram हैंडल है Ravi study I Q G K. ठीक है फ्रेंड्स, और इसी के साथ एक बात आपको मैं और बताना चाहता हूँ, आप सभी की डिमांड आ रही थी Ravi Sir आप लाइव आइए, तो मैं लाइव आया हूँ अपने ब्लॉगिंग चैनल रवि अदिति ब्लॉग्स पे, तो यहाँ पे आप मुझसे जुड़ सकते हो, Ravi Aditi blogs YouTube channel. ठीक है, कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताना कि आपको अगला वीडियो किस टॉपिक पे पढ़ना है, मैं आपके लिए वो वीडियो ज़रूर लेकर आऊँगा। मिलते हैं फ्रेंड्स अब हम नेक्स्ट वीडियो में। Thank you and wish you all the best.